दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के टॉप 28 ऐसे एमसीक्यूज जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 28 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो रात में 9 बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस अंग को आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो सही आंसर का, आ, सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल सही आंसर है पलीहा। आपने भी यही लगाया होगा, तो राइट आंसर इज ए. दूसरा क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रगान के अलावा किस देश का राष्ट्रगान लिखा? सही आंसर रहेगा दोस्तों बांग्लादेश का, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। तीसरा क्वेश्चन है, डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अल्फ्रेड नोबेल, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? प्यारे दोस्तों, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा साहित्य के क्षेत्र में, यानी कि A is the right answer. Question number five है, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा दोस्तों? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जेम्स प्रिंसेप, यानी कि C is the right answer. अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी Master PDF जरूर ले लीजिए, क्योंकि एक सौ सत्तर रुपये के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं, और उसमें दो PDF फ्री भी रहेगी Current Affairs और स्टैटिक GK की। ये ऑफर अभी बहुत ही लिमिटेड समय के लिए मान लीजिए, क्योंकि इसके प्राइस ज़रूर बढ़ेंगे अभी थोड़े दिन में, तो इसे अगर आपने नहीं लिया है तो ज़रूर ले लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और हमारे व्हाट्सअप नंबर पे बारकोड मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? बताइए आंसर। प्यारे दोस्तों, सही आंसर रहेगा फ्रियॉन, यानी कि ए सही उत्तर रहेगा। सातवां क्वेश्चन है, नागालैंड भारत का विधिवत राज्य कब बना? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा उन्नीस सौ तिरसठ में, यानी कि ए सही उत्तर रहेगा। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है?
इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा सिंध में, यानी कि A is the right answer. Question number nine है, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले कहाँ प्रस्तुत की? नौवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा चंपारण, यानी कि D is the right answer. दसवां क्वेश्चन है, मोनोजाइट किस धातु का प्रमुख स्रोत है? मोनोजाइट किस धातु का प्रमुख स्रोत है? तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा थोरियम का। ठीक है, दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? टाइटेनियम को। ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ए हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राज्यपाल, यानी कि A is the right answer. Question number thirteen है, अमीबा में कुल कितने सेल कोशिका होते हैं? अमीबा में कुल कितने सेल यानी कोशिका होते हैं? तो राइट आंसर रहेगा एक, यानी कि A is the right answer. Question number fourteen है, अंतरिक्ष में सूर्य कैसा दिखाई देता है? अंतरिक्ष में सूर्य कैसा दिखाई देता है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों सफ़ेद, यानी कि D is the right answer. Question number fifteen है, सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? सांची स्तूप का निर्माण दोस्तों किसने करवाया था? तो राइट आंसर रहेगा अशोक, यानी कि C is the right answer. सोलहवां क्वेश्चन है, रक्त का शुद्धिकरण कौन करता है? रक्त का शुद्धिकरण कौन करता है? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा किडनी, यानी कि B is the right answer. ध्वनि की चाल अधिकतम किसमें होती है?
सही आंसर रहेगा दोस्तों स्टील में, यानी कि A is the right answer. Ambedkar ji के बचपन का नाम क्या था? सेशन अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में। देखिए वीडियो का टाइम जरूर पता होना चाहिए हर एक स्टूडेंट को। रात में नौ बजे वीडियो आती है only top study YouTube channel पर। चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो फटाफट कर लीजिए। सही आंसर रहेगा भीवा। अंबेडकर जी के बचपन का नाम था भीवा, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। अमजद अली खान किससे संबंधित है? अमजद अली खान किससे संबंधित है? सही आंसर रहेगा सरोद से, यानी कि C is the right answer. बीसवा क्वेश्चन है, मयूर सिंहासन को किसने बनवाया था? मयूर सिंहासन को किसने बनवाया था? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा शाहजहां ने। ठीक है, राइट आंसर सी रहेगा, ये आपको याद रखना है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, आ, हीटर के तार किस चीज़ के बने होते हैं? हीटर के तार किस चीज़ के बने होते हैं? सही आंसर रहेगा दोस्तों नाइक्रोम के, यानी कि A is the right answer. बाईसवां क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जे जे थॉम्सन ने, यानी कि B is the right answer. Question number तेईस है, देश में मुद्रा की आपूर्ति को नियंत्रित कौन करता है? देश में मुद्रा की आपूर्ति को नियंत्रित कौन करता है? सही आंसर रहेगा भारतीय रिजर्व बैंक, यानी कि ए सही उत्तर रहेगा। इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता हैं, सही आंसर रहेगा दोस्तों जे जे थॉम्सन, यानी कि A is the right answer. Question number पच्चीस है, करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के दौरान दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, यानी कि पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, झेलम नदी के किनारे प्रसिद्ध वितस्ता का युद्ध किस सॉरी किन के बीच लड़ा गया था? छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पोरस और सिकंदर, यानी कि B is the right answer.
सत्ताईसवां क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने किसे श्रीलंका भेजा था? बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने किसे श्रीलंका भेजा था? सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा महेंद्र एवं संघमित्रा दोनों। सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, उत्तर पूर्व सीमांत Railway में सबसे बड़ा Railway, Railway स्टेशन है। अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मालीगांव, यानी कि A is the right answer. अभी 28 में से कितने आप लोगों ने सही किए हैं कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, ये आप लोगों के लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। अगर आप लोगों ने अभी तक Only Top Study App नहीं Download किया है तो इसको Download कर लीजिए। यहाँ पर आपको मिलेगी टेस्ट सीरीज, वो भी सभी परीक्षाओं के लिए। और प्यारे दोस्तों, Only Top Study App पर जो टेस्ट सीरीज है वो सबसे कम प्राइस में है, एक बार विजिट जरूर कर लेना। मास्टर PDF नहीं ली है तो वन सेवेंटी रुपीज़ की मास्टर PDF है जिसमें सारे सब्जेक्ट रहेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।